Hello friends, मैं अभिषेक फुलवारिया और Science By Abhishek Fulwariya पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में अपन बात कर रहे हैं B S C final year botany practical के बारे में, जिसमें क्या क्या पूछा जाता है वाइवा में। टोटल में स्टार्ट से एंड तक आपको बताऊंगा इसके बारे में। तो अपन सबसे पहले इसमें अपने को पढ़ना क्या है, स्पोर्ट अपने को दोस्तों सारे के सारे याद करने पड़ेंगे, क्योंकि ज़्यादातर नाइन्टी परसेंट परसेंट जो है वो स्पोर्ट से ही पूछेगी मैडम। तो अपने को स्पोर्ट पढ़ने हैं और स्पोर्ट को कैसे पढ़ना ये इंपॉर्टेंट है। पढ़ते तो सब है, लेकिन याद किस किस को रहता है, क्योंकि वो सब अलग अलग टाइप से पढ़ते हैं। अपने को मैं आपको बता रहा हूँ, इस हिसाब से पढ़ोगे तो आपको जल्दी से और कम समय में ज़्यादा याद हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले स्पोर्ट पढ़ने हैं। स्पोर्ट अपने तीन प्रकार के स्पोर्ट है कोर्स में, इकोलॉजिकल स्पोर्ट, फिजियोलॉजी के स्पोर्ट और बायोटेक्नोलॉजी के स्पोर्ट। इकोलॉजी में आते हैं दोस्तों मरुद्भिद, लवणोद्भिद, जलोद्भिद वगैरह वो वाले। और फिजियोलॉजी में आते हैं वैज्ञानिक खोज, वैज्ञानिक और उनके द्वारा की गई खोज के बारे में, ये फिजियोलॉजी में। और बायोटेक्नोलॉजी की यदि बात करें तो इसमें आते हैं एपरेटर्स और उपयोग, यानी कि यंत्र और उसके उपयोग, जैसे कि माइक्रोवेव ओवन, ओवन और ऑटोक्लेव, ये सभी इसमें आते हैं। तो सबसे पहले अपन देखते हैं इकोलॉजिकल स्पॉट्स के बारे में। तो इकोलॉजिकल स्पॉट्स तो जो है इसमें अपने को हेडिंग याद रखनी है और उसमें कौन कौन से आते हैं, ये चार्ट वाइज आप अगर याद रखोगे तो आपको इस एक चार्ट में सभी के सभी एक साथ ही याद हो जाएंगे। सबसे पहले तो इनके नाम याद होने बहुत बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सीधे आपको कह सकते हैं दो लवणोद्भिद पौधों के नाम बता, या फिर दो जलोद्भिद पौधों के नाम, दो मरुद्भिद पौधों के नाम, या दो मांसल मरुद्भिद पौधों के नाम बताइए। तो सबसे पहले इनको कैटेगराइज करते हैं चार प्रकार में, ठीक है। मर, तीन मेन मेन है तीन, मरुद्भिद, लवणोद्भिद और जलोद्भिद। अब मरुद्भिद दो प्रकार के हैं, ठीक है। एक है ट्रू मरुद्भिद, यानी कि जो सच में मरुद्भिद है, और एक है मांसल मरुद्भिद, ठीक है। तो सबसे पहले मांसल मरुद्भिद जो है वो अपने कोर्स में दो है। कितने हैं? दो। सबसे पहले नाम देखते हैं, नाम जरूर याद होना चाहिए, क्योंकि वहां पर पूछेंगे मांसल मरुद्भिद के उदाहरण, मरुद्भिद के उदाहरण, लवणोद्भिद के उदाहरण या जलोद्भिद के उदाहरण डायरेक्ट पूछते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अपने को याद करना है मांसल मरुद्भिद। ये है दो, यूफोरबिया और नागफनी अपने कोर्स में है। क्या? यूफोरबिया और नागफनी। बाद में इसके कुल भी मैं आपको बताऊंगा, कुल ज़्यादातर नहीं पूछे जाते हैं, नाम जरूर याद रखना है, सामान्य नाम और उसका वानस्पतिक नाम। तो सबसे पहले मांसल में है दो, यूफोरबिया और नागफनी। बाद में यदि बात करें अपन मरुद्भिद पौधों की, तो मरुद्भिद जो है वो अपने कोर्स में चार है। एक है फोग, एक है केर, एक है खींफ, एक है पार्किंसोनिया। तो इन सब के मैं आपको वानस्पतिक नाम भी बताऊंगा, और ये नाम तो अपने को याद होने चाहिए, क्योंकि अपने को डायरेक्ट वाइवा में पूछा, आज के दिन में काफ़ी लोगों को पूछा गया है खींप का वानस्पतिक नाम क्या है या फोग का वानस्पतिक नाम क्या है, तो ये सब अपने को याद करने हैं। नेक्स्ट है लवणोद्भिद। लवणोद्भिद भी दो प्रकार के हैं, एक जो है वो है लवण स्रावित करने वाले यानी कि सॉल्ट सिक्रेटिंग, एक है लवण धारण करने वाले। धारण करने वाले में दोस्तों एक ही है, वो है स्वीडा फ्रूटिकोसा। क्या है? स्वीडा फ्रूटिकोसा लवण धारण करने वाला लवणोद्भिद यानी कि हेलोफाइट है। और दो है लवण स्रावित करने वाले यानी कि जो लवण का स्त्रावण करते हैं, वो है एट्रीप्लेक्स और एक क्लोरिस। ये दोनों क्या करते हैं? लवण स्रावित करने वाले लवणोद्भिद है। और लवण धारण करने वाला स्वीडा फ्रूटिकोसा। तो ये हो गया लवणोद्भिद कंप्लीट। इस प्रकार से चार्ट वाइज पढ़ोगे ना तब आपको याद होगा, ठीक है। नेक्स्ट है जलोद्भिद। जलोद्भिद जो है वो है दोस्तों, इसमें तीन है अपने कोर्स में, हाइड्रिला, जलकुंभी एंड निम्फिया। तो इन सभी के आपको वानस्पतिक नाम भी याद होना चाहिए। आधे से ज़्यादा इसमें वानस्पतिक लिखा गया है, जैसे कि पार्किंसोनिया वानस्पतिक नाम है, तो वानस्पतिक नाम के नीचे अंडरलाइन की जाती है क्यों? ये भी एक वाइवा का प्रश्न है। वानस्पतिक नाम या जूलॉजिकल नेम के नीचे अंडरलाइन क्यों की जाती है? क्योंकि दोस्तों ये जो भी नाम है ये सभी लैटिन भाषा में लिखे जाने चाहिए, ठीक है। ये अंतर्राष्ट्रीय जो पद्धति है उसके द्वारा फिक्स किया गया है कि किसी भी पौधे का या जीव का नाम लैटिन भाषा में लिखना चाहिए। अब अपने को लैटिन भाषा अपन पेन से हाथों से नहीं लिख सकते, इस कारण अपने को क्या करना चाहिए, उसके नीचे अंडरलाइन करना जरूरी होता है, इसलिए ये अंडरलाइन की प्रथा चल रही है, ठीक है। तो ये चार प्रकार के अपने कोर्स में है। मांसल मरुद्भिद में यूफोर्बिया और नागफनी, मरुद्भिद में फोग, केर, खींप, पार्किंसोनिया, लवणोद्भिद में है सॉल्ट स्रावित करने वाले है एट्रीप्लेक्स और क्लोरिस, और लवण धारण करने में है स्वीडा फ्रूटिकोसा, और जलोद्भिद तीन है हाइड्रिला, जलकुंभी और निम्फिया। अब इनका अपन पढ़ते हैं वर्णन और लक्षण। मैं आपको ऐसे याद करूंगा कि आप सभी मतलब एक पूरी कैटेगरी का एक साथ याद हो जाएगा, ठीक है। तो अपन देखते हैं सबसे पहले मांसल मरुद्भिद पादपों के बारे में। मांसल मरुद्भिद में दो अपने कोर्स में है, यूफोर्बिया और नागफनी। अब यूफोर्बिया जो है इसका पूरा नाम है यूफोर्बिया स्प्लेडेंस। क्या है? यूफोर्बिया स्प्लेडेंस या स्प्लेंडस, ठीक है। यूफोर्बिया स्प्लेडेंस या स्प्लेडेंस एक ही चीज़ है। ये जो है थोर का वानस्पतिक नाम है। मेरे को पूछा गया था आज के प्रैक्टिकल में थोर का वानस्पतिक नाम क्या है, तो वह है यूफोर्बिया स्प्लेंडस, ठीक है। और कुल है यूफोर्बियासी, सिंपल है, यूफोर्बिया से यूफोर्बियासी, ठीक है। नेक्स्ट है नागफनी। ये कुल तो कम पूछा जाता है, किसी को नहीं पूछा है, लेकिन इसका सामान्य और वानस्पतिक नाम पूछे जाते हैं। तो थोर का वानस्पतिक नाम क्या हुआ? यूफोर्बिया स्प्लेडेंस, या फिर यूफोर्बिया स्प्लेडेंस का सामान्य नाम क्या है? थोर है। नेक्स्ट है नागफनी। नागफनी नागफनी का सामान्य नाम नहीं, नागफनी है, इसका वानस्पतिक नाम क्या है? तो वानस्पतिक नाम जो है दोस्तों इसका ओपनसिया है, ठीक है। नागफनी को क्या कहते हैं? ओपनसिया कहते हैं। और इसका कुल है कैक्टेसी। कुल याद रहे तो बढ़िया है, नहीं रहे तो कम से कम ये नाम जरूर याद होने चाहिए, ठीक है। सबको एक एक दो दो नाम पूछेंगे, तो याद रखना, ठीक है। लक्षण अब जो मैं दोस्तों आपको मेन मेन कॉमन लक्षण बता रहा हूँ, क्योंकि पूरी फाइल आप ना तो याद कर पाओगे, पढ़ोगे तो भी कंफ्यूज होगे, ठीक है। तो अपने को कॉमन कॉमन लक्षण याद करना है। जैसे कि मांसल मरुद्भिद है, इसमें दो आते हैं, ये अपने को पता होना चाहिए, यूफोर्बिया और नागफनी। अब इन दोनों के लक्षण अलग अलग नहीं पढ़ने अपने को, इनमें जो कॉमन कॉमन है और महत्वपूर्ण है वो अपने को याद करना है। तो ये पूरा एक कैटेगरी याद हो जाती है अपने को सीधी। क्या मांसल मरुद्भिद के लक्षण क्या है, यह सबसे पहला ये लक्षण यही है। जैसे अपने को पूछ लिया नागफनी के लक्षण बताओ, तो नागफनी के लक्षण अपन कैसे बताएंगे, सीधा अपन बोलेंगे यह एक मांसल मरुद्भिद पादप है, ठीक है। पहला लक्षण मांसल मरुद्भिद पादप है। दूसरा, मरुद्भिद पादप जो होते हैं उनमें क्या होता है, जड़ें पूर्ण विकसित पाई जाती है। क्या, जड़ तंत्र विकसित होता है, लेकिन मांसल है इस कारण इसमें जड़ तंत्र कम विकसित, क्या जड़ें कम विकसित। ये दोनों के लक्षण साथ में हो रहे हैं, किसके, यूफोर्बिया और नागफनी या मांसल मरुद्भिद के लक्षण है। पहला तो ये मांसल मरुद्भिद है, दूसरा जड़ें कम विकसित है, तीसरा तना हरा क्लोरोफिल युक्त और प्रकाश संश्लेषण का कार्य करता है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, तना हरा क्लोरोफिल युक्त और प्रकाश संश्लेषण का कार्य करता है। ये सब में कॉमन है, काफ़ी जगह पर ये लाइन आने वाली है, तो अपने को याद रखना है। सबसे पहले तो ये दोनों क्या है, मरुद्भिद है। कौन से मरुद्भिद, मांसल मरुद्भिद, ठीक है। बाद में इनमें जड़ें कम विकसित होती है, तना हरा क्लोरोफिल युक्त और प्रकाश संश्लेषक होता है और पत्तियां छोटी होती है। तो ये मांसल मरुद्भिद पूरी कैटेगरी एक कंप्लीट हो जाती है। बाद में अपन बात करते हैं यदि मरुद्भिद की, तो मरुद्भिद जो है इसमें दोस्तों आते हैं ट्रू जीरोफाइट्स, यानी कि जो सच में मरुद्भिद हैं। इसमें चार पौधे हैं। फर्स्ट है फोग। क्या है फोग, इसका वानस्पतिक नाम मेरे को पूछा गया था और भी मेरे दोस्तों को काफ़ी लड़कों को पूछा गया है कि फोग का वानस्पतिक नाम क्या है। फोग का वानस्पतिक नाम है दोस्तों कैलीगोनम पोलिगोनोइडिस। क्या, कैलीगोनम पोलिगोनोइडिस, पोलिगोनोइड्स, कैलीगोनम पोलिगोनोइड्स या कैलीगोनम पोलिगोनोइडिस। तो इसका कुल जो है वो है दोस्तों पोलिगोनेसी। क्या नाम से पता चल रहा है, पोलिगोनोइड्स है, तो इससे क्या बना, पोलिगोनेसी, ठीक है। तो पोलिगोनेसी इसका कुल है, नाम है फोग का क्या है, कैलीगोनम पोलिगोनोइडिस और कुल है पोलिगोनेसी। यदि बात करें सेकंड केर की, केर का वानस्पतिक नाम क्या है, कैपेरिस डेसिडुआ। क्या, कैपेरिस डेसिडुआ इसका वैज्ञानिक नाम है। अपनी फाइल में सबके नीचे अंडरलाइन जरूर कर देना, वरना मैडम फिर वहाँ पे अंडरलाइन करेगी तो अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। तो क्या है, केर का वानस्पतिक नाम कैपेरिस डेसिडुआ, कुल है इसका कैपेरिडेसी। कैक्टेसी नागफनी का कुल है, ये ध्यान रखना। काफ़ी लोग केर का कुल पूछते हैं तो कैक्टेसी बताता है, लेकिन केर का कुल क्या है, कैपेरिडेसी है। कैक्टेसी किसका है, नागफनी का कुल है। नेक्स्ट है खींप, इसका वैज्ञानिक नाम भी इंपॉर्टेंट है, ये है लेप्टाडीनिया पायरोटेक्निका। क्या, लेप्टाडीनिया पायरोटेक्निका।
किसका? खींप का वैज्ञानिक नाम है लेप्टाडीनिया पायरोटेक्निका। ये है एस्क्लेपिडेसी का सदस्य। किसका? एस्क्लेपिडेसी, जो कि कैलोट्रोपिस प्रोसेरा यानी कि आंकड़े का भी सेम कुल होता है। एस्क्लेपिडेसी कैलोट्रोपिस प्रोसेरा आंकड़े का वैज्ञानिक नाम है और खींप का वैज्ञानिक नाम है लेप्टाडीनिया पायरोटेक्निका। नेक्स्ट अपने कोर्स में एक और है मरुद्भिद, वो है पार्किंसोनिया। क्या है? पार्किंसोनिया एक्यूलेटा। ये खुद वैज्ञानिक नाम ही है यानी कि वानस्पतिक नाम ही है पार्किंसोनिया एक्यूलेटा। और इसका कुल जो है वो है दोस्तों सिसलपिनेसी। क्या है? सिसलपिनेसी। अब इनके लक्षण मैं चारों के एक साथ बता रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि अलग अलग आप पढ़ोगे कंफ्यूज होगे, मैं गारंटी देता हूँ आपको कुछ नहीं याद रहेगा वहाँ पर। इससे अच्छा ये चार पांच लक्षण अभी पढ़ोगे तो इनमें से दो तीन भी याद रह गए तो भी बहुत बड़ी बात होगी, ठीक है, क्योंकि इनमें से आपको किसी के भी लक्षण पूछे आपको यही बताने हैं, यही याद होंगे और यही आपको बताने हैं, तो ठीक है। तो ये चारों के लक्षण मैं एक साथ बता रहा हूँ आपको। लक्षण सबसे पहला तो जैसे अपने को पूछ लिया फोक के लक्षण बता, या फिर केर के लक्षण, खींप के लक्षण, या फिर पार्किंसोनिया, ये इनके लक्षण बता। तो सबसे पहले अपने को बताना है कि ये मरुद्भिद पादप है। कैसे पादप है? मरुद्भिद। दूसरा, अगर मरुद्भिद है, नाम से पता चल रहा है मरु, मरु कहते हैं मरुस्थल को, तो ये मरुस्थल में पाए जाते हैं, ठीक है। मरुद्भिद पादप है, मरुस्थल या रेगिस्तानी क्षेत्र में पाए जाते हैं या रेतीले टीलों पर, रेतीले स्थानों पर पाए जाते हैं। मरुद्भिद पादप है, रेगिस्तानी क्षेत्रों में पाए जाते हैं और रेगिस्तानी क्षेत्रों में पाए जाते हैं तो वहाँ पर क्या होता है? सूखा होता है, लेकिन ये सूखे में फिर भी पाए जाते हैं। तो ये क्या है? सूखे के प्रति प्रतिरोधी होते हैं। क्या होते हैं ये? सूखे के प्रति प्रतिरोधी। तो इनमें लक्षण क्या हुआ? मरुद्भिद पादप होते हैं, रेगिस्तानी क्षेत्र में पाए जाते हैं, सूखे के प्रति प्रतिरोधी होते हैं। नेक्स्ट है, मैंने बोला था ऊपर भी कि मांसल मरुद्भिद जो होता है उसमें जड़ें कम विकसित होती है, लेकिन मूल तंत्र जो होता है मरुद्भिद पादपों में पूर्णतः विकसित होता है। क्या होता है? पूर्णतः विकसित। क्योंकि इनमें मूल तंत्र जो होता है विकसित प्रकार का होता है, इस कारण ये क्या करता है? मृदा को बांधने का कार्य करता है। मतलब जड़ें जो होती है वो क्या करती है? मृदा में पूरी तरह फैल जाती है, मूल तंत्र विकसित होता है, तो ये क्या करते हैं? मृदा को बांधते हैं, यानी कि रोक के रखते हैं, एक जगह पर बांध कर रखते हैं। तो ये इनमें क्या होता है? नेक्स्ट गुण है इसका, मृदा को बांधने का कार्य करते हैं। ये सभी मरुद्भिद के लिए सेम है, आपको भले फोक का पूछे, केर का पूछे, खींप का पूछे, पार्किंसोनिया का पूछे, सबके लक्षण सेम है। क्या होता है? मरुद्भिद पादप है, रेगिस्तानी क्षेत्र में पाए जाते हैं या रेतीले स्थानों पर पाए जाते हैं, ये सूखे के प्रति प्रतिरोधी होते हैं और मूल तंत्र विकसित होता है जो कि मृदा को बांधने का कार्य करता है या रेत को बांधने का कार्य करता है। नेक्स्ट है, तना हरा क्लोरोफिल युक्त प्रकाश संश्लेषक होता है। मांसल मरुद में भी यही था, मांसल मरुद्भिद में भी यही लक्षण था कि दोनों में तना जो होता है वो क्या होता है?
प्रकाश संश्लेषी होता है, हरा होता है और क्लोरोफिल युक्त होता है। और इस प्रकार के तने को क्या कहते हैं? फाइलोक्लोड कहते हैं। क्या कहते हैं? फाइलोक्लेड, यानी कि पर्णाभ स्तंभ कहते हैं, क्योंकि इसमें स्तंभ यानी कि तना पर्ण का कार्य करता है। पत्ती का कार्य होता है प्रकाश संश्लेषण, तो क्लोरोफिल भी पत्ती में पाया जाता है, लेकिन मरुद्भिद पादपों में क्या होता है? तने में क्लोरोफिल पाया जाता है, हरे रंग का होता है और ये प्रकाश संश्लेषण का कार्य करता है, इसलिए इसे क्या कहते हैं? फाइलोक्लेड कहते हैं, ठीक है, या पर्णाभ स्तंभ कहते हैं। नेक्स्ट आता है लवणोद्भिद। क्या? हेलोफाइट्स। लवणोद्भिद भी अपने कोर्स में कितने हैं दोस्तों? दो प्रकार के लवणोद्भिद है। एक है सॉल्ट सिक्रेटिंग यानी कि लवण स्रावित करने वाले लवणोद्भिद, ठीक है, लवण स्रावित करने वाले लवणोद्भिद है दो, एट्रीप्लेक्स और क्लोरिस। तीसरा है लवण को धारण करने वाला जो कि है स्वीडा फ्रूटिकोसा। तो तीनों को एक साथ देखते हैं, स्वीडा फ्रूटिकोसा और एट्रीप्लेक्स एमनिकोल, ये दोनों हैं चीनोपोडिएसी के सदस्य, दोनों का कुल सेम। तो अपने को क्या करना है? लवणोद्भिद का कुल चीनोपोडिएसी, लेकिन अपवाद स्वरूप यदि हम बात करें तो अपने यहाँ पर अपवाद मान लेते हैं, मान लेते हैं अपवाद है, ये क्लोरिस जो है वो पोएसी का सदस्य है। लवणोद्भिद का कुल कैसा होता है? चीनोपोडिएसी, लेकिन अपवाद क्या है? क्लोरीन, क्लोरीन नहीं क्लोरिस, क्लोरिस जो है वो पोएसी का सदस्य है। तो इसमें लवणोद्भिद तीन है, दो तो स्रावित करते हैं, एक धारण करता है, किसको? लवण को। तो स्रावित करने में है एट्रीप्लेक्स एमनिकोल और क्लोरिस, ठीक है, और धारण करने में है स्वीडा फ्रूटिकोसा। अब इसमें एमनिकोल यानी कि एट्रीप्लेक्स एमनिकोल और स्वीडा फ्रूटिकोसा का कुल तो जो है वो है चीनोपोडिएसी, लेकिन क्लोरिस का कुल है पोएसी, ठीक है। लक्षण दोनों के साथ में देखते हैं, आपको बढ़िया तरीके से याद हो जाएंगे। लक्षण जो है वो फर्स्ट है, ये लवणोद्भिद है, लवणोद्भिद है दोनों ही, तो इसका पूछे या इन दोनों का पूछे, दोनों क्या अपन बोलेंगे? लवणोद्भिद है। बाद में यदि इनका पूछे यानी कि एट्रीप्लेक्स या क्लोरिस पूछे तो ये क्या है? लवण स्रावित करने वाला लवणोद्भिद है। और स्वीडा फ्रूटिकोसा पूछे तो यह लवण धारण करने वाला लवणोद्भिद है। बाद में सभी के लक्षण सेम है, दोनों में लक्षण कॉमन है। मूल तंत्र जो होता है वो मृदा को बांधने का कार्य करता है, ऊपर देखा था लवणोद्भिद और मरुद्भिद में कॉमन है। मूल तंत्र विकसित होता है और मृदा को बांधने का कार्य करता है, मतलब मूल तंत्र जड़ें जो होती है पूर्ण विकसित प्रकार की पाई जाती है, मृदा को बांध के रखती है। नेक्स्ट है, इन लवणोद्भिद का जो है वो चारे के रूप में प्रयोग किया जाता है। किसका? लवणोद्भिद का चारे के रूप में प्रयोग करते हैं। ये लवणीय मृदा में पाए जाते हैं। अब इसमें कौन सी बड़ी बात है, लवणोद्भिद है तो लवणीय मृदा में पाए जाते हैं, चारे के रूप में प्रयुक्त करते हैं, मूल तंत्र विकसित होता है, ठीक है। ये इतना सा अपने को याद रखना है। ये हो गए अपने लवणोद्भिद के लक्षण कंप्लीट। अभी आप फाइल पढ़ते हैं तो पूरा कंफ्यूज हो जाता है, कुछ याद नहीं रहता। ये वीडियो आप, मैं कहता हूँ दो तीन बार अगर देख लोगे तो गारंटी है आपको लगभग याद हो ही जाएगा और वाइवा भी आपका बढ़िया होगा। नेक्स्ट है जलोद्भिद, लास्ट है जलोद्भिद। जलोद्भिद यानी कि हाइड्रोफाइट्स, यानी कि जल में पाए जाने वाले पौधे।
तो जलोद्भिद है दोस्तों, तो इसमें लक्षण अपने को तीनों के कॉमन याद रखने हैं। किस प्रकार से, यह जलोद्भिद है पहला, तो जलोद्भिद है मतलब ये हाइड्रिला, जलकुंभी, निम्फेस निम्फिया, ये तीनों क्या है, जलोद्भिद यानी कि जल में पाए जाते हैं। बाद में तना जो होता है इनमें पर्व और पर्व संधियों में विभक्त होता है, मतलब तना दो टुकड़ों में होता है, टुकड़ों में नहीं होता है। तने पर एक स्थान पर पर्व होती है, बाद में पर्व संधि, फिर पर्व, फिर पर्व संधि, मतलब तना पर्व और पर्व संधियों में विभक्त होता है। मूल तंत्र कम विकसित या हासित प्रकार का होता है। मरुद्भिद और लवणोद्भिद में मूल तंत्र पूर्ण विकसित प्रकार का पाया जाता है और इनमें मूल तंत्र हासित या कम विकसित होता है। ये इसके लक्षण हैं। आता है इसमें हाइड्रिला जो कि हाइड्रोकेरिटेसी का सदस्य है, जलकुंभी जो कि पोंटेडेरिएसी का सदस्य है और निम्फिया जो कि निम्फेसिया का सदस्य है। अब ये लक्षण तो कॉमन थे कि ये जलोद्भिद है, तना पर्व और पर्वसंधियों में विभक्त और मूल तंत्र कम विकसित या हासित। लेकिन इनमें कुछ विशेष लक्षण भी है, जैसे कि आइकोनिया या जलकुंभी को बंगाल का अंतक कहते हैं, ठीक है, क्योंकि ये क्या था दोस्तों, बंगाल की खाड़ी या बंगाल क्षेत्र में बहुत ही अधिक मात्रा में जल में फैल गया था, पूरा जल हरा हरा हो गया था, इसलिए इसे बंगाल का अंतक कहते हैं, ठीक है। और दूसरी बात, ये जो है जल की सतह पर तैरने वाला है। क्या जलकुंभी या आइकोनिया जल की सतह पर तैरता है। इसका तना जो होता है वो भूस्तारिक प्रकार का पाया जाता है। हाइड्रिला क्या होता है ये दोस्तों, इस, ये तैरता नहीं है, ये एक स्थान पर जलमग्न पाया जाता है, कीचड़ में ये पाया जाता है। और निम्फेसिया दोस्तों यही लक्षण देखने हैं, लवणोद्भिद है, तना पर्व और पर्वसंधियों में विभक्त और मूल तंत्र कम विकसित या हासित प्रकार का। नेक्स्ट अपन देखते हैं बुक्स। काफ़ी लोगों को दोस्तों यह प्रश्न भी पूछा गया है कि आपने एग्ज़ाम दिए हैं तो उनमें आपने कौन कौन से पेपर में क्या क्या क्वेश्चन अटेंड किए है, ठीक है। मतलब आपने फर्स्ट पेपर दिया है तो फर्स्ट पेपर में कोई भी आया हुआ एक प्रश्न बता, तो मतलब एक दो प्रश्न अब तुझे क्या याद है वो बता। तो आप, मैं कहता हूँ दोस्तों किताब का नाम देख लीजिए। एक तो फर्स्ट बुक का नाम है इकोलॉजी एंड इन्वायरमेंटल बायोलॉजी, क्या ecology and environmental biology. Second book है उसका नाम है प्लांट फिजियोलॉजी एंड बायोकेमिस्ट्री और थर्ड का नाम है plant biotechnology and molecular biology, ठीक है। और इनमें एक एक क्वेश्चन भी आप देख लेना। जैसे मेरे को पूछा गया था कि भाई तूने फर्स्ट पेपर दिया है बॉटनी का, तो उसमें कौन कौन से क्वेश्चन अटेंड किए, तो मैंने बोल दिया साफ साफ मैडम मेरे को तो अभी तक एक भी प्रश्न याद नहीं है, एग्जाम दिए हुए काफ़ी टाइम हो गया है, फिर भी एक प्रश्न याद है मेरे को, जैसे कि खेजड़ी का वानस्पतिक नाम वाला प्रश्न आया था, तो मैडम ने पूछा बताओ वानस्पतिक नाम क्या है, तो वो वानस्पतिक नाम है प्रोसोपिस सिनरेरिया। इस प्रकार आपको भी सेम पूछ सकते हैं, तो आपको किताब का नाम रट लेना है पहले तो ecology and environmental biology first, बाद में plant physiology and biochemistry second, plant biotechnology and molecular biology third. अब इनमें एक एक पर्सन भी देख लेना, इसमें जैसे कि खेजड़ी वाला देख लेना, इसमें रसारोहण, ठीक है। नेक्स्ट है विशेष क्षेत्रीयता वाला भी आप याद रहे तो बोल देना। विशेष क्षेत्रीयता क्या है? किसी जीव का किसी विशेष क्षेत्र में पाया जाना, ठीक है। ये हो गया बुक के बारे में, ये आप पढ़ो ना पढ़ो जरूरी नहीं है, लेकिन स्पोर्ट अपने को जरूर पढ़ के जाना है, पर्सन सभी उसमें ही पूछेंगे, ठीक है। नेक्स्ट अपन देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट है बायोटेक्नोलॉजी यानी नहीं प्लांट फिजियोलॉजी के स्पॉट अपन देखते हैं। और मैं आपको बहुत कम कम पढ़ाऊंगा और ये इन ये पॉइंट पॉइंट आप याद रख लोगे तो कुछ नहीं भूलोगे, और पर्सन मैडम इन्हीं से ही पूछेगी, गारंटी है, ठीक है। तो प्लांट फिजियोलॉजी स्पॉट, ठीक है, इसमें अपने को सबसे पहला जो है वो है मेलविन केल्विन चक्र या मेलविन केल्विन। तो मेलविन केल्विन दोस्तों एक वैज्ञानिक है जो कि अमेरिका का है, ठीक है। इतनी बात हो गई। सबसे पहले मेलविन केल्विन अमेरिका, बाद में मेलविन केल्विन ने किया क्या था उसका काम अपने को याद रखना है। सी ओ टू स्थिरीकरण का पथ दिया था। क्या? सी ओ टू स्थिरीकरण का पथ। अब ये पथ इसने भी दिया था और हैच एंड स्लैक ने भी दिया था। तो एक साथ दो चीज़ें याद हो रही है कि मेलविन केल्विन ने क्या किया था, सी ओ टू स्थिरीकरण का पथ दिया था, हैच एंड स्लैक ने भी सी ओ टू स्थिरीकरण का पथ या परिपथ दिया था। अब अलग अलग क्या था, इसने प्रयोग किए थे क्लोरेला शैवाल पर, इसने प्रयोग किया था गन्ने पर। तो एक साथ दो दो चीज कंपैरिजन में याद करोगे तो आपको जल्दी याद होगा। ये अमेरिका के थे, ये ऑस्ट्रेलिया के थे, एच एंड स्लैक। दोनों ने सी ओ टू स्थिरीकरण का पथ प्रदर्शित किया। इन्होंने जो प्रयोग किया वो शैवाल पर किया था क्लोरेला नामक, और इन्होंने गन्ने पर किया था। नेक्स्ट है, इसमें प्रथम उत्पाद जो इन्होंने प्राप्त किया वो था थ्री फॉस्फोग्लिसरिक अम्ल। क्या? Three phosphoglyceric acid. तो इन्होंने क्या थ्री फॉस्फोग्लिसरिक अम्ल बना, तो इन्होंने कहा ये भाई सी थ्री चक्र है। क्या है? सी थ्री चक्र है, मेलविन केल्विन चक्र या सी थ्री चक्र कहलाता है, क्योंकि इसमें थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड इन्होंने प्रथम उत्पाद के रूप में प्राप्त किया। जबकि हैच एंड स्लैक ने जो प्रयोग किया उसमें सी ओ टू स्थिरीकरण का पथ दिया, तो गन्ने पर प्रयोग करके उन्होंने प्रथम यौगिक ऑक्जेलो एसिटिक अम्ल प्राप्त किया जो कि चार कार्बन युक्त था। क्या? ऑक्जेलो एसिटिक अम्ल चार कार्बन युक्त था, इसी कारण इसे सी फोर चक्र, इसी कारण इसे क्या बोला, सी फोर चक्र के नाम से इसे जाना जाने लगा। इसमें सी फोर चक्र वाले पादपों में एक और विशेष बात पाई जाती है। इनमें क्या होता है दोस्तों, इनमें एक एनाटॉमी पाई जाती है जिसे क्रेंज एनाटॉमी कहते हैं। आप नाम याद रख लेना, क्या? क्रेंज एनाटॉमी। किसमें पाई जाती है? सी फोर पादपों में। नेक्स्ट है एमिल फिशर। क्या?
एमिल फिशर ने क्या किया, अपने को काम याद रखना है बस, किया क्या। ये जर्मन का वैज्ञानिक है, ताला चाबी सिद्धांत इसने दिया था। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, काफ़ी लड़कों को पूछा गया है ताला चाबी सिद्धांत किसने दिया या एमिल फिशर ने कौन सा सिद्धांत दिया। तो एमिल फिशर ने ताला चाबी सिद्धांत दिया था, लॉक एंड की थ्योरी। ठीक है, तो इसके अनुसार क्या है, एंजाइम क्रियाधार कॉम्प्लेक्स, यानी कि एंजाइम और क्रियाधार सबसे पहले अलग अलग होते हैं, बाद में वो जुड़ जाते हैं, बाद में वापस अलग हो जाते हैं और उत्पाद का निर्माण करते हैं। ठीक है, तो एंजाइम और क्रियाधार जब जुड़ते हैं तो एक कॉम्प्लेक्स या जटिल निर्मित होता है, और वो जो जटिल होता है वो बिल्कुल उसी प्रकार का होता है जैसे ताला और चाबी एक दूसरे से जुड़ते हैं, और इस कारण इसे नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था एमिल फिशर को। ठीक है, तो एमिल फिशर क्या है, इन्होंने क्या किया था। एमिल फिशर जर्मन के वैज्ञानिक है जिसने ताला चाबी सिद्धांत दिया। इसके अनुसार एंजाइम क्रियाधार संकुल जो एंजाइम क्रियाधार कॉम्प्लेक्स जो होता है, यानी कि एंजाइम क्रियाधार जटिल ताले व चाबी के समान होता है। इतना अपने को याद रखना है, पॉइंट पॉइंट देखना है बस। नेक्स्ट है जीर्णता क्या होती है। जीर्णता जो होती है दोस्तों वो होती है परिपक्व पादपों में होने वाली सभी अनवरत क्रियाएं। मतलब परिपक्व परिपक्व पादप जो होता है उसमें काफ़ी सारी क्रियाएं होती रहती है, तो वे क्रियाएं जो उनकी मृत्यु का कारण बनती है वो जीर्णता कहलाती है। मतलब परिपक्व जीवों या पादपों में क्या होती है, कुछ अनवरत क्रियाएं चलती रहती है, उनमें से वे क्रियाएं जो उनकी मृत्यु का कारण बनती है जीर्णता कहलाती है। ठीक है, तो पादपों में हम पढ़ रहे हैं, यह जो होती है आणविक, कोशिकांग, कोशिकीय या अंग स्तर, मतलब आणविक स्तर, कोशिकांग स्तर, कोशिकीय स्तर या अंग स्तर पर अवलोकित या पाई जाती है। और जीर्णता के कारण पादप में परिवर्तन क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट है। तो जीर्णता के कारण क्या होता है, सबसे पहले तो हरित लवक में कमी हो जाती है या हरित लवक का ह्रास होता है, राइबोसोम की संख्या में कमी, गोल्जी काय अपघटित हो जाता है, केंद्रक जो होता है वो विकृत हो जाता है या क्रोमेटिन टूट जाता है। ठीक है, तो ये इसके लक्षण है या परिवर्तन है। नेक्स्ट नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट को ये प्रश्न पूछा गया है, श्वसन गुणांक क्या है। श्वसन गुणांक जो है वो है दोस्तों आर क्यू, जिसे प्रदर्शित करते हैं आर क्यू द्वारा, सी ओ टू बटे ओ टू, यानी कि श्वसन में निष्कासित सी ओ टू के अणु तथा ग्रहण किए गई ओ टू के अणुओं के अनुपात को श्वसन गुणांक कहते हैं। तो श्वसन गुणांक is equal to C O two अणु बटे ओ टू अणु, निष्कासित सी ओ टू व ग्रहण की गई ओ टू का अनुपात जो होता है वो श्वसन गुणांक कहलाता है। इसका मान भी सबको पूछा गया है। कार्बोहाइड्रेट्स मतलब जिन पादपों में श्वसन आधार यानी कि श्वसन का आधार जो होता है वो कार्बोहाइड्रेट होता है, उनके लिए इसका मान जो होता है वो एक होता है श्वसन गुणांक का। वसीय अम्ल व प्रोटीन जिसमें श्वसन आधार होते हैं उनके लिए आर क्यू का मान लेस देन वन यानी कि एक से कम होता है, और अनॉक्सी श्वसन वालों में आर क्यू का मान अनंत होता है, क्योंकि सी ओ टू के अणु कुछ ना कुछ तो उत्सर्जित होते हैं, लेकिन ओ टू का मान कितना होता है अनऑक्सी मतलब ऑक्सीजन जीरो। तो कुछ मान लो इसका मान लो सी ओ टू का मान एक्स है जबकि ओ टू का मान जीरो है, तो किसी भी संख्या में जीरो का भाग देते हैं तो अनंत प्राप्त होता है। इसी कारण अनॉक्सी श्वसन में श्वसन गुणांक का मान अनंत पाया जाता है। नेक्स्ट है मूल ग्रंथि का पॉइंट पॉइंट देखना है अपने को, इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है। तो सबसे पहला पूछेंगे मैडम आपको कि भैया मूल ग्रंथिका या नोड्यूल जो है वो किन प्रकार के पादपों में पाई जाती है। तो सबसे पहले ये जो होती है वो लेग्यूमिनस पादपों में पाई जाती है। किसमें पादपों में पाई जाती है? लेग्यूम पादपों में या लेग्यूमिनस पादपों की जड़ों में मूल ग्रंथिका या नोड्यूल पाई जाती है। दूसरा इसमें पूछेंगे कि भाई किस जीवाणु के कारण ये ग्रंथिका बनती है। तो ये ग्रंथिका जो है दोस्तों वो राइजोबियम जीवाणु के कारण बनती है। किस जीवाणु के कारण? राइजोबियम जीवाणु के कारण मूल ग्रंथिका बनती है। और इसका कार्य क्या होता है दोस्तों? इसका कार्य है सहजीवी नाइट्रोजन स्थिरीकरण, नाइट्रोजन फिक्सेशन में यह काम आती है मूल ग्रंथिका या नोड्यूल। किन पादपों में? लेग्यूमिनस। किसके कारण? राइजोबियम, ठीक है। तो ये थे पॉइंट। नेक्स्ट अपने आते हैं बायोटेक्नोलॉजी स्पोर्ट। बहुत कम है, मतलब नो है, लेकिन अगर आप पूरा वर्णन याद करने बैठे तो आपको कुछ याद नहीं होगा और मैडम ना उनसे कुछ पूछेगी, पूछेगी सिर्फ पॉइंट पॉइंट, ठीक है। तो मैं आपको पॉइंट बता देता हूँ, याद करना है अपने को सिर्फ यंत्र और उसका कार्य याद करना है, ठीक है। तो यंत्र इसमें सबसे पहला है ऑटोक्लेव। ऑटोक्लेव जो होता है दोस्तों वो क्या काम करता है? उच्च दाब पर संवर्धन माध्यम तथा मृदा नमूनों को निर्जमीकृत करता है। क्या? उच्च दाब पर मृदा नमूनों या संवर्धन माध्यम के निर्जमीकरण के लिए क्या करते हैं? ऑटोक्लेव को काम में लेते हैं। अब इसकी संरचना आपको पढ़नी हो तो फाइल से पढ़ लेना, लेकिन पूछेंगे ये क्या ऑटोक्लेव क्या काम आता है? उच्च दाब पर संवर्धन माध्यम या मृदा नमूनों को निर्जमीकृत करने में। नेक्स्ट सेकंड है लेमिनर एयर फ्लो कैबिनेट। क्या? Laminar air flow cabinet. अब ये जो है वो जीवाणु रहित परिस्थितियां उत्पन्न करने में काम आता है। बाकी इसकी विधि, कार्यविधि वगैरह आप, आप फाइल से पढ़ लेना अगर आप इच्छित हैं, क्योंकि दोस्तों मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ जो कि आपको किस प्रकार से कम समय में बढ़िया पढ़ाई हो सके, ठीक है। तो लेमिनर एयर फ्लो कैबिनेट जो होता है वो जीवाणु रहित परिस्थितियाँ उत्पन्न करने में, ये ऑटोक्लेव उच्च दाब पर संवर्धन माध्यम तथा मृदा नमूनों को निर्जमित करने में, मृदा नमूनों को निर्जमित करने में, और ओवन जो होता है दोस्तों वो कांच के उपकरणों को निर्जमीकृत करने में काम आता है। मृदा नमूनों को निर्जमीकृत करना है तो ऑटोक्लेव, कांच के उपकरण को निर्जमीकृत करना है तो ओवन, ठीक है। नेक्स्ट अपन ने देखते हैं सेंट्रीफ्यूज मशीन। क्या एक मशीन है सेंट्रीफ्यूज जिसका नाम है। तो सेंट्रीफ्यूज मशीन जो है वो दोस्तों सबसे पहला तो है द्रव और ठोस का पृथक्करण करने में काम आती है, ठीक है।
दूसरा, निलंबित कणों को पृथक करने में काम आती है। मतलब सेंट्रीफ्यूज मशीन का कार्य क्या है? द्रव और ठोस को पृथक करना, निलंबित कणों को पृथक करना, या ऐसे तत्वों ऐसे पदार्थों को पृथक करना जिनका घनत्व अलग अलग है, दो भिन्न घनत्व वाले पदार्थों को या द्रवों को पृथक करने में, ठीक है। मतलब ये क्या है, इसका काम मेन है पृथक्करण। अब ये ठोस या द्रव का भी कर सकती है, निलंबित कणों का कर सकती है और भिन्न घनत्व के द्रवों का भी कर सकती है। नेक्स्ट है पी एच मीटर। ये तो सब आपको पता ही है। पी एच मीटर का मतलब होता है जो हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता ज्ञात करने में काम आता है या पी एच ज्ञात करने में काम आता है। अब पूछेंगे आपको पी एच क्या होती है। पी एच होती है दोस्तों H plus आयनों या हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता का ऋणात्मक लघुगुणक, यानी कि नेगेटिव लॉग। हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता का ऋणात्मक लघुगुणक पी एच कहलाता है, यानी कि P H is equal to minus log H plus. कार्य क्या होता है? H plus ion की सांद्रता ज्ञात करने में या फिर पी एच ज्ञात करने में पी एच मीटर काम आता है। ये नहीं पूछेंगे, ठीक है, क्योंकि ये बहुत सिंपल है। नेक्स्ट है कलरीमीटर। क्या है ये सबको पूछा गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कलरीमीटर या स्पेक्ट्रोफोटोमीटर। क्रियाविधि आप पढ़ लेना, अगर आपको याद हो तो अच्छी बात है, एक बार पढ़ लेना, लेकिन ये पॉइंट जरूर याद रखना, ठीक है। तो कलरीमीटर या स्पेक्ट्रोफोटोमीटर जो है वो है विलयन में क्या करता है, पदार्थों की सांद्रता या प्रकाशिक घनत्व, ऑप्टिकल डेंसिटी ओ डी, ठीक है, प्रकाशिक घनत्व या पदार्थों की सांद्रता ज्ञात करने के लिए कलरीमीटर का प्रयोग किया जाता है। और ये पूछा जाता है कि यह किस नियम पर आधारित है। तो यह दोस्तों जो है वो बियर लैम्बर्ट नियम, यानी कि दो वैज्ञानिक थे बियर और लैम्बर्ट, इन दोनों के जो नियम है उस पर यह कलरीमीटर या स्पेक्ट्रोफोटोमीटर आधारित है। नियम पूछते ही मैडम अगर पूछे किस नियम पर आधारित है, सीधा सीधा बोल देना बियर लैम्बर्ट नियम, ठीक है। क्या कलरीमीटर या स्पेक्ट्रोफोटोमीटर। नेक्स्ट है जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। क्या जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, यह क्या काम आती है? इसमें भी अणुओं को पृथक किया जाता है। एक हमने देखा था सेंट्रीफ्यूज मशीन, वो भी पृथक्करण में काम थी, ये भी पृथक्करण में काम आती है। इसमें अणुओं को पृथक किया जाता है उसके भार और आवेश के आधार पर। क्या अणुओं को उनके भार और आवेश के आधार पर पृथक किया जाता है? इसमें क्या होता है, धनावेश जो होते हैं वो कैथोड की तरफ गति करते हैं और ऋणावेश एनोड की तरफ गति करते हैं। मतलब आवेश के आधार पर जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस काम करती है। नेक्स्ट है P C R, very very important question for the viva, ठीक है। तो पी सी आर की खोज किसने की? सबसे पहला इंपॉर्टेंट है केरी मुलिस ने। किसने? केरी मुलिस ने पी सी आर यानी कि polymerase chain reaction, polymerase श्रृंखला अभिक्रिया की खोज की थी केरी मुलिस ने।
नेक्स्ट है, इसमें होता क्या है, तो पी सी आर जो होता है इसमें इच्छित जीन की अपन क्या कर सकते हैं, असंख्य प्रतिलिपियां बहुत कम समय में प्राप्त कर सकते हैं। यानी कि अपना एक इच्छित जीन है उसकी अपन फोटोकॉपियाँ जो है वो फटाफट कम टाइम में लाखों प्रतिलिपियाँ तैयार कर सकते हैं। तो इसे इसमें क्या है, खोज कैरी मुलिस ने की है पी सी आर की। इसके अंतर्गत इच्छित जीन की असंख्य प्रतिलिपियाँ कम समय में तैयार की जा सकती है और डी एन ए अणुओं के प्रवर्धन में यह काम आती है पी सी आर। क्या, डी एन ए अणुओं के प्रवर्धन में। नेक्स्ट है बायोरिएक्टर, लास्ट है इसका फिजियोलॉजी नहीं बायोटेक्नोलॉजी का बायोरिएक्टर। तो बायोरिएक्टर जो है वो दोस्तों इसकी खोज की है डिबीज व लिबमान ने। किसने? डिबीज और लिबमान ने इसकी खोज की थी बायोरिएक्टर की। बायोरिएक्टर होता क्या है, एक बहुत बड़े बड़े टैंक होते हैं। क्या होता है, बड़े बड़े पात्र या टैंक को बायोरिएक्टर कहते हैं, जिसे किण्वक या फर्मेंटर भी कहते हैं। अब इसकी संरचना वगैरह आप सब देख लेना, पूछा यही जाएगा खोज किसने की है, ये काम क्या करता है, ये किण्वन का कार्य करता है। व्यापारिक स्तर पर यदि हम उद्योगों में किण्वन का कार्य है वो फर्मेंटर या बायोरिएक्टर द्वारा किया जाता है। अब इनके जो सारणी वाला ये प्रयोग है, अब ये प्रयोग तो आपको याद होने से रहे ना, इनके मान रटने हैं अपने को, हो सके तो ये सूत्र याद कर लो और नीचे दो दस नीचे थोड़ी परिभाषाएं हैं वो याद कर लीजिए। दस बारह परिभाषा फाइल में होगी शायद, वो भी नहीं है, अब मैं तो तीन चार बता रहा हूँ, ये देख लेना, यही पूछेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला सूत्र है आवर्ती परसेंटेज, यानी कि आवर्ती कैसे ज्ञात करते हैं या आवर्ती प्रतिशत कैसे ज्ञात करते हैं। इसमें है क्वाड्रेट की संख्या जिसमें प्रजाति उपस्थित है तथा अध्ययन किए गए कुल क्वाड्रेटों की संख्या का अनुपात आवर्ती प्रतिशत कहलाता है। तो यही इसका सूत्र है, क्वाड्रेट की संख्या जिसमें प्रजाति उपस्थित है तथा अध्ययन किए गए कुल क्वाड्रेटों की संख्या इंटू सौ। नेक्स्ट है घनत्व। घनत्व का फॉर्मूला है सभी क्वाड्रेट में एक प्रजाति की कुल संख्या बटे अध्ययन किए गए कुल क्वाड्रेटों की संख्या। इसमें गुणा में सौ नहीं है क्योंकि इसमें परसेंटेज था, इसमें परसेंटेज नहीं है। आवर्ती हमेशा प्रतिशत में ज्ञात की जाती है। तो आवर्ती प्रतिशत प्रतिशत है क्वाड्रेट की संख्या जिसमें प्रजाति उपस्थित है बटे अध्ययन किए गए कुल क्वाड्रेटों की संख्या इंटू सौ। नेक्स्ट है घनत्व। घनत्व का फॉर्मूला है सभी क्वाड्रेट में एक प्रजाति की कुल संख्या, सभी क्वाड्रेट में एक प्रजाति की कुल संख्या तथा अध्ययन किए गए कुल क्वाड्रेटों की संख्या क्या कहलाती है, घनत्व कहलाती है। नेक्स्ट है प्रचुरता। प्रचुरता जो है दोस्तों वो है सभी क्वाड्रेट में एक प्रजाति की कुल संख्या तथा क्वाड्रेट की संख्या जिसमें प्रजाति उपस्थित है का अनुपात। अब फर्स्ट याद कैसे करोगे, सबसे पहले तो एक ये याद करना है क्वाड्रेट की संख्या जिसमें प्रजाति उपस्थित है तथा अध्ययन किए गए कुल क्वाड्रेट की संख्या। अब ये नीचे जो है ये इसमें भी कॉमन है, ठीक है। तो नीचे नीचे वाला कॉमन हो गया और इन दोनों में ऊपर ऊपर वाला कॉमन है। क्या? सभी क्वाड्रेट में एक प्रजाति की कुल संख्या और फिर ये या यहाँ पर है। तो अपने को ये फोटो खींच लेना है दिमाग में सीधा का सीधा कि तीन के तीन सूत्र लगातार याद होने चाहिए, ठीक है। पहला है सभी क्वाड्रेट की संख्या जिसमें प्रजाति उपस्थित है तथा अध्ययन किए गए कुल क्वाड्रेट की संख्या, तो वह है आवृत्ति परसेंटेज गुणा में सौ है, ठीक है। नेक्स्ट है घनत्व, सभी क्वाड्रेट में एक प्रजाति की कुल संख्या तथा अध्ययन किए गए कुल क्वाड्रेट की संख्या, और प्रचुरता में सभी क्वाड्रेट में एक प्रजाति की कुल संख्या बटे क्वाड्रेट की संख्या जिसमें प्रजाति उपस्थित है। कंफ्यूज मत होइएगा दोस्तों, ये वैसे भी नहीं पूछेगी मैडम, बहुत रेयर चांस में या कम चांस में पूछेगी। आपको याद ये यहाँ तक करना है, ऊपर वाले जो भी ऊपर मैंने बताया है वो आपको पक्का पक्का याद होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है यदि आपेक्षिक वाला पूछ ले तो और भी बढ़िया, ये तो बहुत सिंपल है, आपेक्षिक आपेक्षिक आपेक्षिक, ठीक है। आपेक्षिक आवृत्ति पूछे तो एक प्रजाति की आवृत्ति बटे सभी प्रजातियों की आवृत्ति इंटू सौ। घनत्व पूछे तो आपेक्षिक घनत्व क्या होता है, एक प्रजाति का घनत्व सभी प्रजातियों का घनत्व इंटू सौ। आपेक्षिक प्रचुरता एक प्रजाति की प्रचुरता बटे सभी प्रजातियों की प्रचुरता इंटू सौ। तो ये हो गए सब सब सारे के सारे फॉर्मूले। नेक्स्ट कुछ चार पांच परिभाषाएं हैं वो देख लीजिए, क्योंकि ये सभी आज के दिन में पूछे गए हैं काफ़ी लड़कों को, ठीक है। सबसे पहला है जलधारिता क्षमता क्या है। दोस्तों मृदा के इकाई भार को यदि अपन जल से संतृप्त कर देते हैं, यानी कि जल में जल उसमें पूरा डाल देते हैं, फुल कर देते हैं, तो बाद में भी क्या करती है मृदा उसमें से काफ़ी जल तो स्रावित कर देती है, लेकिन कुछ जल क्या करती है वो अपने अंदर पकड़ के रखती है, तो उसी को अपन जलधारिता क्षमता कहते हैं सामान्य भाषा में, मतलब मृदा के द्वारा धारण किया गया जल। लेकिन परिभाषा अपने को ऑथेंटिक देनी है, किताब के अनुसार लगनी चाहिए कि ये परिभाषा बुक से पढ़ी गई है, ठीक है। तो मृदा के इकाई भार को जल संतृप्त, यानी कि जल संतृप्त कर दिया पहले, बाद में फिर भी मृदा क्या करती है, करने के पश्चात मृदा द्वारा गुरुत्व के विरुद्ध, यानी कि गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध वो अपने अंदर पकड़ के रखती है, यानी कि गुरुत्वाकर्षण के तरफ जाने और नहीं देती है, मतलब गुरुत्वाकर्षण की ओर जाने नहीं देती है उसको। तो मृदा के इकाई भार को जल संतृप्त करने के पश्चात मृदा के द्वारा गुरुत्व के विरुद्ध धारण किए गए जल की मात्रा जलधारिता क्षमता कहलाती है। अगर आपको याद नहीं हो तो वहाँ पे सीधा कह देना मृदा के द्वारा धारण किए गए जल की मात्रा जलधारिता क्षमता कहलाती है, मतलब कुछ ना कुछ बोलना है, खाली नहीं बैठना वहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट है मृदा गठन क्या होता है। मृदा गठन जो होता है वो है दोस्तों मृदा में खनिज तत्वों का आपेक्षिक अनुपात। क्या? मृदा में खनिज तत्वों का आपेक्षिक अनुपात मृदा गठन कहलाता है।
नेक्स्ट है वाष्पोत्सर्जन, ये भी काफ़ी लोगों को पूछा गया है। वाष्पोत्सर्जन जो है दोस्तों वो है पौधों द्वारा अनावश्यक जल को वाष्प के रूप में शरीर से बाहर निकालने की क्रिया। क्या? पौधों द्वारा अनावश्यक जल को वाष्प के रूप में शरीर से बाहर निकालने की क्रिया वाष्पोत्सर्जन कहलाती है। नेक्स्ट है रसारोहण। रसारोहण जो होता है दोस्तों कि पौधों की जड़ों द्वारा पौधों के जड़ों द्वारा अवशोषित जल और खनिज, मतलब पौधे की जड़ जो होती है वो पृथ्वी से क्या करती है, यानी कि मृदा से जल और खनिज तत्व अवशोषित करती है। अब वो जल और खनिज लवण जो होते हैं उनको पत्तियों तक पहुंचाने की जो क्रिया होती है उसे रसारोहण कहते हैं। ठीक है, तो ये था आज का अपन का वीडियो क्या बॉटनी के वाइवा के बारे में। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना। Thanks for watching.